Hello everyone, daily current affair series में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस लेक्चर में 5 जुलाई के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को पढ़ेंगे, तो आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में जारी की गई ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 126 रैंक रही भारत की ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में। इसे जारी कौन करता है? इसे institute for economics and peace द्वारा इसे जारी किया जाता है और इसमें कुल एक देश शामिल थे। इस बार भारत की रैंक 126 रही और 2022 में भारत की रैंक 135 थी। इसका मतलब है भारत की इस रैंक में सुधार आया है। और ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में शीर्ष स्थान पर आइसलैंड रहा और दूसरे स्थान पर डेनमार्क और तीसरे स्थान पर आयरलैंड है और अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान एक स्थान पे है। बात करें भारत के पड़ोसी देशों की तो पाकिस्तान का स्थान 146 रहा और म्यांमार का 145, चीन का 80 और नेपाल का 79 और भूटान का रैंक इसमें 17 रही भूटान की रैंक। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, विभिन्न सूचकांक में भारत की रैंक देख लेते हैं। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? एक सौ एक, एक सौ सात भारत की रैंक है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में पचासवीं रैंक भारत की है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन 2023 में भारत की रैंक एट्थ है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में फोर्थ स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में एक सौ इकसठवां स्थान है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। बौद्धिक वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत का स्थान बयालीसवां रहा। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में 108 और वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में तेरहवां स्थान भारत का रहा है। नेक्स्ट है, पेन प्रिंटर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, माइकल रोसेन को पेन प्रिंटर पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। मुस्बिल हिल पुस्तक के लिए लेखक माइकल रोसेन को पेन प्रिंटर प्राइज 2023 प्रदान किया गया। किसके लिए? मुस्बिल हिल पुस्तक के लिए। पेन प्रिंटर पुरस्कार की स्थापना 2009 में हुई थी। अंग्रेजी पेन द्वारा की गई थी। एक संस्था है अंग्रेजी पेन, उसके द्वारा इसकी स्थापना 2009 में की गई थी, जो साहित्य और मानवाधिकार मानवाधिकारों को बढ़ावा देता है। इस पुरस्कार का नाम नोबेल विजेता हेराल्ड पिंटर के नाम पर रखा गया था। यह पुरस्कार प्रतिवर्ष यूनाइटेड किंगडम, आयरलैंड गणराज्य, राष्ट्रमंडल या पूर्व राष्ट्रमंडल में रहने वाले किसी लेखक को दिया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला देखते हैं। 2023 में कुछ पुरस्कारों को देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसे मिला? जार्गो स्पोडिनो को, इनके उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए इन्हें यह पुरस्कार मिला। फिजी और पापुआ न्यू गिनी का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिला। डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 योगी आदित्यनाथ जी को मिला। अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 सी आर राव को और business leader of the decade award Kumar Mangalam Birla को मिला है। रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 दलाई लामा को व्यक्तिगत तौर पे मिला है। और सरस्वती सम्मान 2022 किसे मिला है? शिव शंकरी को इनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए यह पुरस्कार इन्हें प्रदान किया गया है। और बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 किसे मिला है? ये इसे डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को मिला है। इनकी पुस्तक पागल खाना के लिए यह इन्हें मिला है। किसके लिए? पागल खाना के लिए। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता? ध्यान रखिए ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्रिक्स, ऑस्ट्रेलियाई नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैक्स वेरस्टेपेन ने इस, इस ग्रैंड प्रिक्स को जीता है। कुछ और ग्रैंड प्रिक्स के बारे में देख लेते हैं। कनाडा ग्रैंड प्रिक्स 2023 कौन जीता है? मैक्स वेरस्टेपेन ने। Spanish grand prix, Monaco grand prix और बहरीन ग्रैंड प्रिक्स, ये चारों ग्रैंड प्रिक्स मैक्स वेरस्टेपेन ने जीता है। सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स सर्जियो पेरेज ने और Azerbaijan grand prix Sergio Perez ने जीता है। ये हैं मैक्स वेरस्टेपेन और ये हैं सर्जियो पेरेज। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क खोजा गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा में भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क खोजा गया है। या किसके द्वारा खोजा गया है? या भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने सुंदरवन प्रभाग के कनिका रेंज में स्थित एक शानदार नेचुरल आर्क की खोज की है। किसने? भारतीय भूवैज्ञानिक जीएसआई ने इसकी खोज की है। कहाँ पे? सुंदरवन प्रभाग के कनिका रेंज में इसकी खोज की है, जो उड़ीसा राज्य में है। भूवैज्ञानिक चमत्कार की उत्पत्ति जुरासिक काल के दौरान हुई है। इसकी उत्पत्ति जुरासिक काल के दौरान मानी जाती है। जीएसआई ने नेचुरल आर्क के लिए जीरो, जियो हेरिटेज टैग का भी प्रस्ताव रखा है। यदि ऐसा किया जाता है तो यह जीरो, जियो हेरिटेज वाला देश का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क बन जाएगा। ये इस प्रकार की जो पहाड़ों की आकृति होती है तो इसे ही आर्क कहा जाता है। जीएसआई का मुख्यालय कहाँ है? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में जीएसआई की का हेडक्वार्टर है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई थी। 4 मार्च अठारह सौ इक्यावन में जीएसआई की स्थापना की गई थी।
उड़ीसा की बात कर लेते हैं। उड़ीसा राज्य, इसको राज्य का दर्जा कब मिला था? 1 अप्रैल 1936 को इसको राज्य का दर्जा मिला था। इसकी राजधानी क्या है? भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। वर्तमान में इसके राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल इसके राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा सीटें कितनी हैं? 21, राज्यसभा 10 और विधानसभा की एक सीटें हैं। आप इन सबको जरूर ध्यान रखिएगा। है, हाल ही में छठी युवा महिला राष्ट्रीय मुक्केबाज चैंपियनशिप किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा राज्य ने छठी युवा महिला राष्ट्रीय मुक्केबाज चैंपियनशिप जीता है। हरियाणा में छठी युवा महिला राष्ट्रीय मुक्केबाज चैंपियनशिप 2023 जीता। इसका आयोजन कहाँ हुआ है? इसका आयोजन भोपाल मध्य प्रदेश में इसका आयोजन हुआ है। हरियाणा तेरह पदक के साथ पहले स्थान पे है। हरियाणा ने पांच स्वर्ण, चार रजत और चार ब्रॉन्ज सहित कुल तेरह मेडल जीते हैं। महाराष्ट्र ने चार स्वर्ण, तीन रजत और तीन कांस्य पद सहित दस पदकों के साथ दूसरे स्थान पे है। महाराष्ट्र दूसरे स्थान पे है और पहले स्थान पे हरियाणा है और तीसरे स्थान पे पंजाब है। और पंजाब को कुल सात पदक मिले हैं, दो स्वर्ण, दो रजत और तीन कांस्य पदक पंजाब ने जीते हैं। बात हो रही है हरियाणा की, तो हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। उप मुख्यमंत्री कौन है? दुष्यंत चौटाला। हरियाणा की राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़। और राज्यपाल कौन है वर्तमान में? बंडारू बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के राज्यपाल हैं। और राज्यसभा सीट कितनी है? पांच। लोकसभा कितनी है? दस। और विधानसभा की नब्बे सीट यहाँ पे है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज और लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। और अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। हाल ही में अंतरराष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस कब मनाया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन जुलाई को अंतरराष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया गया है। आप एक बात और ध्यान रखिए, अभी हमने कल ही पढ़ा था कि नीदरलैंड पतली प्लास्टिक की थैलियों पर बैन लगाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में देख लेते हैं। अंतरराष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस तीन जुलाई को मनाया गया। इसका थीम क्या था? प्लास्टिक फ्री वर्ल्ड को बढ़ावा देना और रीयूजेबल विकल्पों को प्रमोट करना है। इसका उद्देश्य क्या है? प्लास्टिक की थैलियों पर निर्भरता कम करने की दिशा में कदम उठाने के लिए सामूहिक चेतना पैदा करना इसका मुख्य उद्देश्य है। यह क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 3 जुलाई 2008 को यूरोप ने सिंगल यूज प्लास्टिक बैग के खिलाफ जीरो वेस्ट यूरोप नामक एक अभियान शुरू किया था। इसी के उपलक्ष्य में यह मनाया जाता है।
कुछ जुलाई के कुछ प्रमुख दिवसों को देख लेते हैं। एक जुलाई को डॉक्टर्स डे मनाया जाता है, विधान चंद्र रॉय की जन्मदिन के, के उपलक्ष्य में यह मनाया जाता है। और कौन सा दिवस मनाया जाता है? सीए डे मनाया जाता है। और 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस और यूएफओ दिवस मनाया जाता है। 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग दिवस, 11 जुलाई को ये बहुत इंपॉर्टेंट है विश्व जनसंख्या दिवस, 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस और राष्ट्रीय प्लास्टिक सर्जरी दिवस भी मनाया जाता है। 18 जुलाई को नेशनल मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है और 26 जुलाई को मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 28 जुलाई को हेपेटाइटिस दिवस और 28 जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस और 29 जुलाई को विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव कौन बने हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा अतुल आनंद सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव बनाए गए हैं। वाइस एडमिरल अतुल आनंद ने तीस, 3 जुलाई 2023 को सैन्य मामलों के विभाग के अतिरिक्त सचिव की भूमिका ग्रहण की है। लेफ्टिनेंट जनरल अली, ये किसके स्थान पे हैं? अनिल पुरी के स्थान पे ये नियुक्त हुए हैं। रक्षा बलों के प्रमुख के बारे में देख लेते हैं। चीफ ऑफ डिफेंस वर्तमान में कौन है? अनिल चौहान जो है चीफ ऑफ डिफेंस है, सीडीएस है जी। और थल सेना अध्यक्ष कौन है? जनरल मनोज पांडे। वायुसेना अध्यक्ष कौन है? विवेक राम चौधरी। नौसेना अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार नौसेना अध्यक्ष है। अब बीएसएफ के अभी हाल में डीजी नियुक्त हुए नितिन अग्रवाल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेना से संबंधित कुछ करंट अफेयर को देख लेते हैं। एक्स खान क्वेस्ट बहुपक्षीय संयुक्त अभ्यास कहाँ हुआ? मंगोलिया में इसका आयोजन किया जा रहा है। वायुसेना ने हाल ही में रणविजय अभ्यास का आयोजन किया है। भारत के रक्षा मंत्रालय ने अमेरिका से प्रीडेटर एमक्यू रीपर ड्रोन की खरीद के लिए मंजूरी दे दी है। और भारतीय नौसेना का चौथा युद्ध पोत संशोधक लॉन्च किया गया है। और मालदीव का संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्वेरियन, मालदीव और भारत के बीच ये होता है एक्वेरियन, इसका, इसका आयोजन चौबटिया उत्तराखंड में शुरू हुआ है। अगला प्रश्न है, अक्षर नदी क्रूज किस नदी पर निर्मित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, साबरमती पर अक्षर नदी क्रूज का निर्माण किया गया है। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने रविवार को वर्चुअल रूप से अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट पर अक्षर नदी क्रूज का उद्घाटन किया है। और इसका निर्माण किसने किया है? इसका निर्माण अहमदाबाद म्यूनिसिपल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और Sabarmati river front development corporation limited द्वारा इसका निर्माण किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा देना इसका मुख्य उद्देश्य है।
अगला प्रश्न है, स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गुरुग्राम में स्टार्टअप ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य अनुकूल कारोबारी माहौल को बढ़ावा देना है। बात करें जी ट्वेंटी के बारे में तो जी ट्वेंटी की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में हुई थी। इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता और सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। आप ध्यान रखिए कि जो जी ट्वेंटी दो हजार तेईस की अध्यक्षता भारत कर रहा है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब अगला प्रश्न है, नाडा इंडिया ने किसके साथ समझौता किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नाडा ने सराडो के साथ समझौता किया है। सराडो का फुल फॉर्म क्या है? South Asia regional anti doping organisation इसका फुल फॉर्म है। और नाडा का फुल फॉर्म क्या है? National anti doping agency NADA का फुल फॉर्म है। ने नई दिल्ली ने 3 जुलाई 2023 को दक्षिण एशिया क्षेत्रीय डोपिंग रोधी संगठन सराडो के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। कहाँ पे? नई दिल्ली में 3 जुलाई 2023 को। इसका उद्देश्य क्या है? खेल में डोपिंग रोधी क्षेत्र में क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देना इसका मुख्य उद्देश्य है। नाडा की स्थापना कब हुई थी? 24 नवंबर 2005 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। और इसका काम क्या है? भारत में डोप नियंत्रण कार्यक्रम कार्यक्रम को नियंत्रित और संचालित करना इसका मुख्य काम है। अगला प्रश्न है, हाल ही में एक लाख करोड़ रुपए का बाजार पंजीकरण हासिल करने वाली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इंडिगो एयरलाइन एक लाख करोड़ रुपए का बाजार पंजीकरण हासिल करने वाली भारतीय एयरलाइन बन चुकी है। देश की सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी इंडिगो की पेरेंट कंपनी इंटरग्लोब एवी, एविएशन का मार्केट वैल्यू एक लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। इस मुकाम तक पहुंचने वाली यह देश की पहली एयरलाइन कंपनी है। दुनिया की टॉप टेन लिस्टेड एयरलाइन कंपनियों की अगर बात करें तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से इंडिगो एयरलाइन दसवें स्थान पे है। किस स्थान पे? दसवें स्थान पे। पहले स्थान पे डेल्टा एयरलाइन इंक, जो दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइन है। इंडिगो की स्थापना कब हुई थी? 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? गुरुग्राम में, हरियाणा में इसका मुख्यालय है। अब हम जीके के कुछ क्वेश्चन को देख लेते हैं। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया था। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी।
संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? मछली गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। बात करें जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ? तो 1919 में अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह और राजगुरु ने सैंडर्स की हत्या की थी। अठारह के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? तो मंगल पांडे ने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। ये रहे आज के जीके के प्रश्न। आगे देखते हैं, अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य से सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की शुरुआत की है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में पिन करें। ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.